राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल समृद्धि सेतु में। आपको और अपने इष्ट को नमन करते हुए आपके सफल और सुखद जीवन की कामना करते हुए वीडियो को प्रारंभ करते हैं।
तो पूर्णिमा का दिन हर महीने की पूर्णिमा का दिन अति खास माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि हर महीने में पड़ने वाली पूर्णिमा का दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु को समर्पित होता है। इस दिन पूरी श्रद्धा से उनका पूजन और सेवन करने से आपके घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का वास होता है और आपके घर में खुशियाँ बनी रहती है।
चार फरवरी को पड़ने वाली पूर्णिमा।
यानी कि maghi purnima अति खास अति विशेष मानी गई है। इस दिन किया गया छोटा सा पूजा सेवन, छोटा सा उपाय भी आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है, आपकी किस्मत को पलट सकता है। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ग्यारह दाने जौ का एक ऐसा उपाय जिसको करने से आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी, आपकी किस्मत के दरवाजे खुल जाएंगे, आपकी ज़िंदगी में जो भी कष्ट है, जो भी तकलीफ़ें हैं, पैसे जिससे जुड़ी हुई, स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, बच्चे से जुड़ी हुई, शादी से जुड़ी हुई, वो सब समाप्त हो जाएगी और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भर जाएगी। पूर्णिमा के दिन आप सुबह उठेंगे, स्नान करेंगे, दान करेंगे, जो भी काम आप करते हैं पूर्णिमा के दिन जो आप करते हैं वो तो आपको करना ही है। उसके साथ साथ आपको क्या करना है, सुबह सुबह उठकर नहा धोकर स्वच्छ साफ स्वच्छ कपड़े पहनकर शुद्धता का ध्यान रखते हुए आपको शिवालय जाना है। जी हाँ, आपके घर के पास जो भी शिव मंदिर हो, जो भी आसपास, आप उसमें जा सकते हैं और आपको ग्यारह दाने जौ के लेकर जाना है। इसके साथ साथ आपको एक लोटे में शुद्ध गंगा जल और उसमें जल मिलाकर भर के ले जाना है और उसके बाद भगवान शिव पर या शिवलिंग पर वो गंगा जल चढ़ाते हुए आपको महामृत्युंजय मंत्र का उच्चारण करना है। ग्यारह बार, इक्कीस बार, जितनी बार आपसे हो सके उतनी बार महामृत्युंजय मंत्र का उच्चारण करें। महामृत्युंजय मंत्र कुछ इस प्रकार होता है। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनाय मृत्योर्मोक्षीयमामृताय। इस तरह से आपको महामृत्युंजय मंत्र का उच्चारण करते हुए भगवान शिव पर जल अर्पित करना है और उसके बाद ग्यारह दाने जौ के रखते हुए अपनी मनोकामना आपको शंकर भगवान से, माता पार्वती से, भगवान विष्णु से और माता लक्ष्मी से कहनी है। बस इतना ही आपको करना है और उसके पास आप उसके बाद आपके पास जो भी यथा उपस्थित सामग्री हो उससे आप भगवान शिव की पूजा पूरी श्रद्धा से करें और उसके बाद मंदिर जाते समय और वापस लौटते समय मंदिर से आपको महामृत्युंजय मंत्र का उच्चारण लगातार करते रहना है। घर में वापस आने के बाद आपको सीधे अपने किचन में चले जाना है और किचन में जहाँ पर भी आपका पानी रखने का स्थान हो वहाँ पर आपको एक कुमकुम से स्वास्तिक बनाना है।
कुमकुम से स्वास्तिक बनाने के बाद आपको उस स्वास्तिक पर थोड़ा सा शुद्ध दूध छिड़कना है और उस पर थोड़ा सा अक्षत छिड़कना है और माता अन्नपूर्णा से प्रार्थना करनी है। जी हाँ, पूर्णिमा के दिन हम बहुत सारा दान दक्षिणा करते हैं। हमें माता अन्नपूर्णा की पूजा भी पूर्णिमा के दिन ज़रूर करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में धन धान्य की कमी नहीं होती। तो बस इतनी ही पूजा आपको पूर्णिमा के दिन करनी है और आप देखेंगे कि आपकी किस्मत के दरवाजे किस तरह खुल जाएंगे, आपकी किस्मत किस तरह से पलट जाएगी। इस तरह से आपको सुबह के समय पूजन करना है। शाम के समय जब पूर्णिमा का चांद निकलेगा तो पूर्णिमा के चांद का भी बहुत बड़ा विशेष महत्व बताया गया है। ऐसे तो हर दिन माता तुलसी की पूजा जरूर करनी चाहिए, पर पूर्णिमा के दिन माता तुलसी की पूजा करने का विशेष महत्व माना गया है। तो पूर्णिमा के दिन आपको माता तुलसी के सामने दिया जरूर जलाना चाहिए, शुद्ध घी का दिया जलाना चाहिए और चंद्रमा भगवान को दूध में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर चढ़ाना चाहिए। ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी से हर तरह की मुसीबतें, हर तरह की तकलीफ़ें दूर होती हैं। आपके घर में स्थायी रूप से माता लक्ष्मी का वास होता है और ऐसा करने से आपकी कुंडली में आपका चंद्रमा स्ट्रांग होता है। तो 16 फरवरी के दिन इतना सरल सा उपाय अपने घर पर मंदिर जाकर ज़रूर कर लें। ऐसा करने से आपकी ज़िंदगी से हर तरह की तकलीफ़ें दूर हो जाएंगी। दोस्तों, ऐसा कहा गया है कि अगर किसी की मृत्यु निकट आ गई है और उसके लिए केवल महामृत्युंजय मंत्र का संकल्प कर लिया जाए तो 11 वर्षों के लिए उसकी मृत्यु टल जाती है। अगर आपके घर में कोई बीमार है, किसी का स्वास्थ्य खराब है, तो ये उपाय आप ज़रूर करें, उसका स्वास्थ्य बहुत जल्द ठीक हो जाएगा। भगवान शिव की इच्छा से सब कुछ मंगल हो जाएगा आपके घर में। ये उपाय करते हुए शुद्धता का ध्यान रखें। महिलाएं मासिक धर्म के समय कोई भी उपाय इस तरह का ना करें। जब आप कोई उपाय करने जा रहे हों तो आपको इस बात का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए कि पीछे से आपको कोई भी टोके ना। उपाय जितना गुप्त होता है वो उतनी ही जल्दी फलित होता है और उतना ही ज़्यादा उसका फल आपको देखने को मिलता है। पूर्णिमा के दिन या किसी भी विशेष पूजा पाठ के दिन जिस दिन आपने उपाय किया हो उस दिन आपको नॉनवेज वगैरह नहीं लेना चाहिए, सात्विक भोजन करना चाहिए और ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। अपने घर पर ये छोटा सा उपाय जरूर करें 11 जौं का, आपकी ज़िंदगी से हर तरह की दरिद्रता का नाश हो जाएगा। आपके घर में सदा के लिए माता लक्ष्मी भगवान विष्णु का वास होगा। आपका घर अन्न और धन से भरा रहेगा। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। अच्छी जानकारी शेयर करना एक बहुत अच्छी आदत होती है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद। राधे राधे।